हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बनाएंगे पुराने सूट से बहुत ही सुंदर सा कारपेट बनाना। तो आप सूट की जगह कोई भी कपड़ा ले सकते हैं, साड़ी ले सकते हैं, पैंट शर्ट ले सकते हैं, बेडशीट ले सकते हैं, मतलब अदर आप कोई भी कपड़ा इसमें यूज कर सकते हैं। जैसे आप कोई भी कपड़ा लें तो पहले ये देख लें उसका कलर प्रिंट अच्छा हो। तो आप कोशिश करें, जो मैं डिज़ाइन आपको बता रही हूँ कारपेट की, एक आपको प्लेन कपड़ा लेना है और एक प्रिंटेड, या फिर दोनों प्लेन प्लेन हो, मतलब आपको दो कलर के कपड़े लेने हैं इस डिज़ाइन में बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, ये कारपेट फ्री ऑफ कॉस्ट है। I hope आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है और बहुत ही ज़्यादा सरल तरीका है इसको बनाने का। तो आइए शुरू करते हैं। तो हम इसमें पाँच इंच लंबाई और पाँच इंच चौड़ाई का एक इस तरीके से नाप बना लेंगे और यहाँ स्केल से निशान लगा देंगे। तो पाँच इंच लंबाई रखी है और पाँच इंच चौड़ाई रखी है। देखिए पाँच इंच लंबाई और पाँच इंच चौड़ाई। आप चाहें तो आप इसमें और भी एक एक इंच बड़ा कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। अब इसको हम कट कर लेंगे। तो पाँच इंच लंबाई और पाँच इंच चौड़ाई का इस तरीके से हम सारे पीस कट कर लेंगे। ये देखिए किनारी को कट कर लेना है और उसी पीस को रखकर इस तरीके से सारे पीस हम कट करेंगे। बहुत ही जल्दी इस तरीके से कट जाते हैं। अगर आपको काटने में दिक्कत हो तो आप पीस रखकर और उसमें पिन अप करके इस तरीके से भी काट सकते हैं। और अब देखिए ये हमारे सारे फाइव बाई फाइव इंच के कट गए हैं। अब ऐसे ही मैंने सलवार में से और सूट में से दोनों में से फाइव इंच लंबाई और फाइव इंच चौड़ाई के पीस निकाल लिए हैं। अब इस तरीके से अब हम डिज़ाइन बनाना देखते हैं कि हमें डिज़ाइन कैसे बनाना है। तो बिल्कुल आपको सेम साइज़ निकालनी है, बिल्कुल भी छोटा बड़ा नहीं करना है और इस तरीके से सारे पीसेस कट कर लेने हैं। तो आइए डिज़ाइन बनाना देखते हैं। तो डिज़ाइन बनाने से पहले आपको देख लेना है कि आपके कपड़े का किस साइड से कलर ज़्यादा अच्छा है। अगर अंदर साइड से आपका कलर कपड़े का ज़्यादा अच्छा हो तो वहाँ से यूज कीजिएगा। इस तरीके से रखना है। पहले आप एक कपड़ा रखेंगे नीचे, उसके ऊपर दूसरी लेयर, और इसमें इस तरीके से क्रॉस करते हुए निशान लगा देना है। तो देखिए सारे पीसेज में ही हमें ऐसे करना है। इस तरीके से दो पीसेज रख देंगे और इस तरीके से लाइन बना देंगे। ये देखिए एक और बता देते हैं आपको। इस तरीके से हम पीस रखेंगे। आप कोई भी रख सकते हैं पीस, जैसे ऊपर प्रिंट वाला है तो ऊपर वाला नीचे रख सकते हैं, नीचे वाला ऊपर, कोई दिक्कत नहीं है। इस तरीके से रख लेंगे और जो भी आपका कलर अच्छा हो कपड़े का जिस साइड से, उसको अंदर रखना है सीधी साइड। आप इस तरीके से लाइन निकाल ली है। अगर सिलने में दिक्कत हो कपड़ा खिसके आपसे, तो आप इस तरीके से पिन लगाकर भी इसको जॉइंट कर सकते हैं। तो बिल्कुल भी आपके कॉर्नर इधर उधर नहीं हिलेंगे और अच्छे से ऊपर से इस पर सिलाई चल जाएगी। तो इस तरीके से आप पिन अप करके भी इसमें सिलाई लगा सकते हैं और इसमें बीच में इस तरीके से निशान लगा लेना है और इसी निशान से हमने सिलाई लगाई है। और सिलाई आपको निशान के एक इस तरफ और एक इस तरफ डबल सिलाई लगानी है, ताकि जब हम बीच से कटिंग करें तो हमारे दोनों पीसेज पर सिलाई आ जाए। बीच में जो हमने निशान लगाया है उस पर सिलाई नहीं लगानी है, निशान के एक इस तरफ और एक उस तरफ सिलाई लगानी है। अब इस तरीके से हमें सारे रेक्टेंगल पीस बना लेने हैं। तो ये देखिए इस तरीके से ओपन करके हम बता देते हैं आपको। तो इसी तरीके से हमें सारे पीसेज रेडी कर लेने हैं।
तो जब आप कपड़े की कटिंग करें तो आप ये ज़रूर देख लेना किस साइड से कपड़े का कलर अच्छा है, उसी साइड से हमें फ्रंट करना है। और जो जब हम खोलेंगे इस पीस को तो हल्के से हमें कॉर्नर इस तरीके से निकले हुए इस तरीके से दिखाई देंगे। तो प्रेस करने के बाद सारे कॉर्नर हम कट कर देंगे। तो सारे पीसेस इसी तरीके से देखिए हमने अटैच कर लिए हैं। फ्रेंड्स बिल्कुल भी देर नहीं लगती है, तुरंत तुरंत ये सारे सिल जाते हैं। पहले आप इस तरीके से लेयर वाइज में सिल लीजिए सारे, फिर एक एक करके कट करके ओपन करके और सारे पर अभी हम इस पर प्रेस करेंगे। तो इस तरीके से बहुत जल्दी फटाफट हमारे सारे सिल गए हैं।
अब सिलने के बाद जो हमने बीच में दो सिलाइयाँ डाली हैं उसके बिल्कुल बीच से हमें कैंची चलानी है। तो एक सिलाई हमारी इस तरफ रहेगी, एक इस तरफ, तो हमारा ये जॉइंट इस तरीके से हो जाता है। अब ये सारे हम ओपन कर लेंगे, बहुत ही फटाफट जल्दी से सिल जाते हैं और बहुत बिल्कुल भी फ्रेंड्स इसमें देर नहीं लगती कारपेट बनाने में। जब हम सिलाइयों से चटाइयाँ, पायदान, डोर मैट बनाते हैं तो उनमें बहुत काफ़ी टाइम लगता है और ये झटपट बनने वाला बहुत ही सुंदर सा आपका कारपेट बनकर रेडी हो जाएगा।
इस तरीके से कटिंग करके हमने सारे पीसेज को ओपन करके प्रेस कर लिए। तो फ्रेंड्स प्रेस आपको ज़रूर करनी है सारे पीसेज पर। प्रेस करने से बिल्कुल ये सही शेप में आ जाते हैं और जो भी आपको एक्स्ट्रा इस तरीके से कॉर्नर दिखे आप इस तरीके से कटिंग कर दें सारे कॉर्नर की और हमारा एक बहुत ही प्यारा सा रेक्टेंगल पीस डिजाइनदार बनकर रेडी हो जाएगा। अब इसके लिए हमने बेस बना लिया है। तो बेस बनाने के लिए ये हमने पुरानी एक बेडशीट थी मेरे पास, तो हमने उसको ले लिया है और इसको हमने थ्री लेयर में फोल्ड किया है और चारों साइड से सिलाई लगा दी है। अगर आपकी बेडशीट ज़्यादा मोटी है तो आप टू लेयर में फोल्ड कर सकते हैं।
इसकी टोटल लेंथ हमने बनाई है थर्टी एट इंच और इसकी चौड़ाई है ट्वेंटी वन इंच। तो इस तरीके से काफ़ी अच्छे साइज़ में है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमें सारे पीसेस पर प्रेस ज़रूर करनी है। प्रेस करने से काफ़ी अच्छी हमारी जो कारपेट बना रहे हैं काफ़ी अच्छी इसमें फिनिशिंग आएगी। तो फ्रेंड्स प्रेस करना बहुत ही ज़रूरी है, आपको सारे पीसेस पर प्रेस कर लेनी है। अब जो हमने बेस बनाया है तो इस तरीके से मेरे पास एक फॉर्म की सीट रखी है, अगर आपके पास ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और इस तरीके से दो पीसेस मेरे पास रखे थे, रेडीमेड कपड़ों में निकलते हैं तो हम उसको रख लेते हैं। और इस तरीके से हम लेयर लगाकर और इसको फॉर्म की सीट बीच में यूज करेंगे। अब देखिए जो हमने पीस बनाए हैं उसको इस तरीके से लेयर वाइज यूज करना है। तो जो हमारे दो कलर में डिज़ाइन है, तो जो कलर हमारा नीचे साइड है उसको नीचे साइड रखना है और जो कलर हमारा ऊपर साइड है उसको ऊपर साइड रखना है। तो उसी लेयर में हमें इसमें सिलाई करना है। इस तरीके से हम इसको जॉइंट करेंगे। तो मैंने बेस पर रखकर देख लिए थे, मेरे पर फाइव पीसेस आ रहे थे लंबाई में, तो हम फाइव फाइव
पीस की इसमें इस तरीके से स्ट्रिप बना लेंगे। तो इस तरीके से फाइव पीस एक लेयर में जॉइंट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम मशीन पर भी आपको सिलकर बता देते हैं। तो इस तरीके से हमने अपनी जो हमारी बेस की चौड़ाई है उस हिसाब से फाइव पीस हमारे एक लेयर में आ रहे हैं। तो हमने फाइव फाइव पीस की इस तरीके से लेयर स्ट्रिप बना ली है। अगर आपकी चौड़ाई ज़्यादा हो तो आप उसमें छः सात जैसे भी आपको रखना हो वैसे इस तरीके से सिल सकते हैं। तो इस तरीके से हमें जॉइंट करना है। जैसे मेरा ग्रीन कलर ऊपर है तो जब हम सिलाई करेंगे तो इस तरीके से लेयर वाइज ऐसे ही आपको जोड़ना है। फ्रेंड्स, इस जो हम डिज़ाइन बना रहे हैं उसमें काफ़ी सारी डिज़ाइन बन जाती हैं। जब आप रख रख के देखेंगे तो आपको जो भी डिज़ाइन पसंद आए वो आप इसमें लेयर वाइज सिल सकते हैं। बहुत प्यारी प्यारी डिज़ाइन इसमें बनती हैं। जब हम ये दो कलर का रेक्टेंगल पीस बनाएंगे तो बहुत सुंदर सुंदर डिज़ाइन हमारी इसमें बन जाती है। इसे आप अपनी चौड़ाई पर रख कर देख लीजिए बेस पर कि आपकी कितनी आ रही है, उसी हिसाब से आप इस तरीके से लेयर वाइज स्ट्रिप बना लीजिए। अब हम बेस पर इस तरीके से डिज़ाइन बनाना बताएंगे। तो हमने इस तरीके से ये फॉर्म की शीट इसमें लगा दी है। आप चाहें तो फॉर्म की शीट जब हम बेड शीट में फोल्डिंग करते हैं डबल लेयर में तो वहाँ भी आप इसको बीच में डाल सकते हैं। तो इस तरीके से लेयर वाइज हमें ये रख लेना है और यहाँ से जो एक्स्ट्रा है उसको कट कर देंगे। अब देखिए हमें किस तरीके से ये डिज़ाइन बनानी है। तो सबसे पहले हम इस तरीके से रखेंगे और ऊपर से एक सिलाई लगा देंगे और इस तरीके से दोनों साइड हमें इसमें पिन लगा लेना है ताकि जब हम सिलाई करें तो इधर उधर ना खिसके और एकदम हमारी फिक्स अच्छे से फिटिंग वाली सिलाई हो। अब इस तरीके से जब हमारा एक जॉइंट हो जाएगा तो बिल्कुल आप देखिए कितनी सारी डिज़ाइन इसमें बनकर रेडी हो जाती है। अगर आप इस तरीके से रखेंगे तो देखिए ये हमारी इस तरीके से बर्फ़ी जैसी डिज़ाइन बनकर आ रही है। अगर उस तरीके से रखेंगे तो आपको अलग डिज़ाइन मिलेगी। तो इस तरीके से आप बहुत सारी डिज़ाइन इसमें बना सकते हैं। तो हम इसको इसी तरीके से सेट कर रहे हैं। तो अब हम देखिए एक सिल गया है हमारा। अब हमारी जो दूसरी स्टेप है उसको इस तरीके से इसी के ऊपर रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो प्रत्येक में हमने डबल डबल सिलाई लगाई है अंदर से, तो इस तरीके से काफ़ी मजबूती आ जाती है इसमें, एकदम फटने वाला नहीं है। तो हमने डबल सिलाई लगाकर इसको पलट दिया है। अब क्या करना है हमें इस तरीके से अच्छे से हाथों से इसको प्रेस करते हुए और जो पिन ऊपर थे वो अच्छे से इसको फ्लैट करते हुए कपड़े को और इसमें दोनों साइड लगा देना है। तो इससे हम जब हम सिलाई करेंगे तो बिल्कुल इधर उधर नहीं खिसकेगा। तो इसी हिसाब से हमें इसमें जॉइंट करते जाना है। तो देखिए फिर से हम अपनी तीसरी स्टेप रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। सिलाई हमें डबल लगाना है और इसको पलट देंगे। फिर से हाथों से अच्छे से स्टेप को फ्लैट करते हुए आपको अच्छे से इसमें प्रेस करते हुए बिछाकर फिर पिन लगाना है ताकि बीच में हमारी सिलवटें ना आए।
और इस तरीके से पहले आप अपनी जो स्टेप है हमारी उसको रख कर देखते जाइए कि हमारी जो डिज़ाइन है वो लेयर वाइज आ रही है कि नहीं। एक भी उल्टी सीधी नहीं रखना है, सारी स्टेप हमें लेयर वाइज रखना है। और जब हम नई स्टेप इसमें लगाएंगे तो ऊपर की पिन निकाल कर नीचे लगा देंगे और बीच में भी इस तरीके से पिन लगा देंगे ताकि हमारे अच्छे से ये सारी स्टेप जॉइंट होती जाए। ये देखिए डिज़ाइन का इसमें बस आपको खास ध्यान रखना है कि हमारी डिज़ाइन ना बिगड़े। जब भी आप एक नई स्ट्रिप लगाएं तो डिज़ाइन पहले देख लें कि किस तरीके से हमारी ये डिज़ाइन सेट हो रही है। इस तरीके से हम सारी स्टेप इसमें लेयर वाइज लगाते जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से सारी हमारी ये जॉइंट हो गई हैं और इसमें भी हमने किनारे से सिलाई लगा दी है। अब जो पीछे से थोड़ी एक्स्ट्रा निकली है उसको हम कटिंग कर देंगे। इस तरीके से चारों साइड से जो भी आपकी एक्स्ट्रा हो उसको कटिंग कर देना है। तो ये हमारी कटिंग हो गई है। अब इसको फ्रंट कर लेते हैं। अब देखिए हमें इसमें बॉर्डर लगाना है, तो बॉर्डर के लिए मेरी थोड़े सलवार का जो कपड़ा था वो बचा था, तो हमने उसी की मैचिंग की इस तरीके से पट्टियाँ निकालनी हैं। तो आप जिस भी कपड़े का बनाएं, अगर उसका बचे तो उसकी पट्टियाँ लगा लीजिए, नहीं तो आप अदर भी बॉर्डर लगा सकते हैं। अब इस तरीके से किनारे पर रखकर उल्टे साइड से हमें दोनों साइड पट्टियों को अटैच कर लेना है। याद रखना उल्टे साइड से सिलाई करेंगे। तो उल्टी साइड से सिलाई लगा दी है हमने। अब इस तरीके से इसको फ्रंट साइड से हमें पलट देना है और इस तरीके से पलट कर और इसमें किनारे से एकदम स्टिच लगा देंगे। तो सारी चटाई में मैंने मैचिंग की रील इस्तेमाल की है, तो कोई भी आपको स्टिच नहीं दिखाई देगी। तो दोनों साइड से इस तरीके से फोल्ड करते हुए कपड़े को और ऊपर से हमें इस तरीके से सिलाई लगा देनी है। तो देखिए कितनी फिनिशिंग से हमारी ये किनारी लग गई है। अब इस तरीके से देखिए जब हम इस तरीके से लगाएंगे तो आधा आधा इंच इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करके पीछे साइड से और फ्रंट साइड पलट कर और इस तरीके से कॉर्नर को फोल्ड करते हुए इस पर भी सिलाई लगा देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स चारों साइड से हमारा ये बॉर्डर लग गया है और इस तरीके से रेडी हो गई है हमारी सुंदर सी कारपेट। तो बहुत ही अच्छे साइज की बनी है। इधर से देखिए 20 इंच और इधर से देखिए 37 इंच, तो काफ़ी अच्छे साइज की बनी है और काफ़ी सुंदर है। और स्पंज डली है फ्रेंड्स, तो काफ़ी सॉफ्ट है।
और सबसे अच्छी बात तो ये है कि आप इसमें अपने कोई भी पुराने कपड़े यूज कर सकते हैं। पैंट शर्ट हैं, साड़ियाँ हैं, सूट हैं, बेडशीट वगैरह हैं, कोई भी आप सुंदर से कपड़े इसमें यूज कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर सी कारपेट हम घर पर ही बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स फ्री ऑफ कॉस्ट है। I hope आपको पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको इसी तरीके की और भी न्यू न्यू डिज़ाइन की कारपेट और डोर मैट, चटाई वगैरह देखना है तो फ्रेंड्स अगर आप मेरी चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक करें और अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स बेल प्रेस ज़रूर करना ताकि जब भी मैं न्यू न्यू वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन से आप पहले अपडेट हों। तो फ्रेंड्स आप इसमें सारे अपने पुराने कपड़े यूज कर सकते हैं और कोई भी आपको एक भी पैसा खर्च नहीं करना है। बहुत सुंदर सी आप इस तरीके से डोर मैट कारपेट अपने घर पर बना सकते हैं।
फ्रेंड्स, अगर आपको ये कारपेट पसंद आई हो तो फ्रेंड्स कमेंट में ज़रूर बताना। तो मिलते हैं इसी तरीके की एक नेक्स्ट वीडियो में न्यू डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।